विदार्थियों कैसे हो आप उमेद करता हूं कि जो टोपिक पहले पढ़ा था उसके आपने समझाओगा और दोरा अभी होगा विदार्थियों दोराना भहुत जुरूरी है बिना रिविजिन के बाद बनते नहीं ची छोटे बत्चों ची बड़े बत्चों चीच टब बनते हम या कोई भी विदार्थी टीचर कर बनेंगे जब हम उस भात को दोराते रहेंगे इसलिए आप भी बार बार रहन उसको दोराये दो दिन के बाद फिर एग अपते के बाद फिर फीद पंदरा दिन के बाद इस परकार ठीक तब बात बनेएगे अब बात आते बत्चों कि भी हर्याना कैसे बना राज्य का उद्य कलिर्विदाथ अब सभी को पता आपको कि भी एक नौंबर 1966 को हुआ पत्चों राज्य बाना अब इसे बात को ध्यान से समझना कि भारत और पाकिस्तान और बंगलादेश उस समय में एक देश था कलियर इस्टन पाकिस्तान और वेस्टन पाकिस्तान ये कहा जाता बंगलादेश 1971 नाम पड़ा है इससे पहले इस्टन पाकिस्तान था नाम इसका पोर्वी पाकिस्तान ये पस्टन पाकिस्तान ये था अब विधार्थियों सभी को पता है कि भारत और पाकिस्तान का जो विभाजन हुआ उसका आधार था विभाजन का क्या आधार्थ विधार्थियों धरम यह आधार्थ कलियर अब इंडियन नेशनल कॉंगरेश इंडियन नेशनल कॉंगरेश इसने 1917 में कही थी बात यह ध्यानकण कि हम भासाई आधार पारे भासाई आधार पर राज्य बनाएंगे ठीक है राज्य बनाएंगे यह बात कही थी इनों ठीक है विधार्थियों इनों यह बात कही 1917 में अपने मैनिफेस्टों में कि भासाई आधार पर हम राज्य बनाएंगे राज्वा अगठन करेंगे जैसे हर्याणा और पंजाब बना। हर्याणा पंजाब का अधार क्या भासाई? वे पंजाबी बोलते हैं, पंजाब में हर्याणी में हिंदी बोलते हैं। बेल्कुल कलियर। अब भारत और पाइस्तान का जो भाजन हमने देख्या, तुमने देख्या, सुना, किताबों पढ़ा, के भी इसका जो पर्मुखादार था, वो धर्म था. इसलिए कॉंग्रेशे, आप्टर इंडिपेंडेंस, इस बात से मुकर गई. इसलिए देश का वो विभाजन इस आधार पे नहीं करना चारी थी, कि विभाजन भासा यादार हो. इस पे नहीं चारी थी करना. उनने कहा कि देश का विभाजन पहले हो लिया, बहुत हो लिया, और इस आधार पे हमारे को इसका विभाजन नहीं करना. इसलिए कॉंग्रेश से बच्ची इस बात से, लेकिन ये हुआ कि भाई, पोटी, श्रिमालू, ये आंदर परदेश के आदमी थे. आंदर परदेश. इस समय में मदराज से एक स्टेट बड़ा स्टेट था. तब लाड़ू जिसको कहे हैं. ठीक है? तो इन्होंने भासाय आधार पे आंदोल शुरू कर दिया, और इन्होंने एक अंसन भी शुरू कर दिया, भूखरता. और ये आदमी 15 दिसंबर 1952 को इनकी मिर्तु हो गई. भासाय आधार पे चाहरे थे. क्या अंदर प्रदेश एक अलग स्टेट बने. ठीक है? इसलिए जो सरकार्थी कोंग्रेश थी पिंड़ेजवाल नहरू थे, उनने सोचा बेने कुछ ने कुछ करना पड़ेगा. इसलिए 1953 में ये राज्य पुन्रगठन आयोग है. ठीक भी दार थे हूं. राज्य पुन्रगठन आयोग है. ये बनाई दोने. 1953 में उनकी मिर्तु के बाद और काफी दंगे फसाद हो गई थे. राज्य में. इसलिए एक नॉवंबर 1953 को अंद्रपरदेश राज्य आस्तितों में आया. इनकी साहदत के बाद. ठीक है? साथ की साथ इसरकार ने परणेजवाल नहरू ने या उसमेग जो प्रधामत ने राज्य पुन्रगठन आयोग किस्ता अपना के. जिनके अद्द्यक से फजल अली ये थे भी दार थे. और इनके जो मेंबर थे वे हर देन आ थे. कुंजरू. और के अम पानी करूं. ये इनके सदस्चते हैं. और इन्हों ने अपनी रिपोर्टे उन्निस सो पेच्पन में सोब दी. रिपोर्ट कर समिट कर दिनोंने उन्निस सो पेच्पन में सरकार को. तो हर्याने जो राज्य की बात थी इन्होंने भी नकार दी. राज्य पुन्रे गठान्दावगने. भासा की दबात कई इन्होंने. लेकिन इन्होंने फेवर नहीं किया. ये बात भी हुई थी. और इन्होंने कहा कि भाई आपे सोडा राज्य ये बनाईए और तीन केंदर साशित परदेश बनाईए. तीन केंदर साशित परदेश. लेकिन सरकार ने ये क्या कि सरकार ने चोदा राज्य बनाए और बचों च्छे केंदर साशित परदेश बनाए. इस ये आधार पे. जो रिक्मेडेशन ने शोडा राज्यूंग दी थी और तीन केंदर साशित परदेश बनाए लेकिन फिर इसी की जो आग थी पोटी श्री मालू की दूसी राजों में बढ़की और हर्याने में बढ़की मास्ट ताराचंद तो और फतेशंद फतेशिंद ठीके ना उन्होंने और मांग की के भी अलग होना ची ये और उसके अधार पर हर्याने में फिर जो बातें चली जेशी सहा ये कमिशन बठाया बच्चों जेशी सहा के अद्देख्षता में एक कमिशन बठाया उन्होंने उन्होंन जो कमिशन बठाया आईए 23 अपरेल 23 अपरेल 1966 को बठाया और इसने रिपोर्ट 31 माई 1966 को दे दी केवल 38 या 49 दिन में इसने रिपोर्ट के अब दी तीन साल धाय तीन साल में इसने केवल 38 दिन में दे दी इसने कहा कि हिंद पंजावी और हिंदी भासा का अधार पे राज्य का बठाया होना चीए तो बत्तो पोटी श्रीमालू अंदर प्रदेश बना जिसे काण त्रेपंद ये मूस के बाद फिर एकसपार हो गए थी अनसन के साथ थी और फिर राज्य पुनुर्गठ नायोग बना फजलाली अध्यक्स एचन कुजरू मेंबर केम पानिकर मेंबर फिर हर्याने के लिए जो बना वो जेशी सहा थे जेशी सहा और एस दत इसके जो मेंबर थे फिर एस दत ठीक बत्यों और एम एम फिलिप ये थे इसके आधार पे फिर हर्याने राज्य का उदह होता बत्यों ठीक है तो ये कमिशन पोट्टी शिरिमालू ये याद रखना और ये कमिशन याद रखना ठीक विद्धार्थियों थेंकू झाल हो ये घ्त पे लुटी जयाद है तो ये है कमिशन ये कमिशन पूलिप गार्व करे बत्यों ये, ये कमिशन थे.